दोस्तों स्वागत है आप सभी का चैनल पर और आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं one T B Seagate Barracuda की 7200 आरपीएम वाली Hard Disk की Unboxing और review. और आज के इस वीडियो में हम ये भी जानने वाले हैं कि क्या आपको Hard Disk परचेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए 2021 में, या आपको एक एसएसडी के साथ ही जाना चाहिए और Hard Disk को जो है वो एलिमिनेट कर देना चाहिए। तो परफॉर्मेंस कैसी रहती है 2021 में एक लेटेस्ट Seagate harddrive की, तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो दोस्तों रिसेंटली मैंने सीगेट की one T B Barracuda hard जो Hard Disk है वो मैंने परचेज़ की है Amazon से, और उसकी जो Unboxing वीडियो है वो भी मैंने बना रखी है शॉर्ट्स के फॉर्म में। तो अगर आपको वो देखना है तो वो आपको चैनल पे अभी रिसेंटली देखने को मिल जाएगी, या तो आप वीडियो सेक्शन में चेक कर सकते हो शॉर्ट्स में जाके, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। तो ये जो Hard Disk है ये मैंने Amazon से ली थ्री थाउजेंड नाइन्टी नाइन रुपीज़ की, वन टी बी की है, seventy two hundred R P M, sixty four megabyte cache वाली। और ये जो इसका मॉडल जो मुझे मिला Amazon से वो काफ़ी लेटेस्ट रिवीजन वाला है, यानी मैंने परचेज़ किया मई में, जो इसकी मैन्युफैक्चरिंग है वो मार्च 2021 की है, और जो मंथ ऑफ इंपोर्ट है वो है अप्रैल 2021, और जो मेरा मंथ ऑफ परचेज़ है वो है मई 2021। तो आप देख सकते हो Amazon ने काफ़ी लेटेस्ट Hard Disk भेजी है। Amazon पे कुछ नेगेटिव रिव्यूज़ भी है जो आपको बताते हैं कि जो Hard Disk है, कुछ रिव्यूज़ में लिखा गया है कि Hard Disk आपको फेक मिलती है या सीगेट की पुरानी जो पाइपलाइन Hard Disk सीरीज़ है वो मिलती है, लेकिन ऐसा मेरे साथ कुछ हुआ नहीं है। पैकेजिंग की बात करें तो Amazon ने पैकेजिंग भी काफ़ी अच्छे से कर रखी थी, तो जैसा रिव्यू आपको Amazon में देखने को मिलता है वैसा मेरे साथ आज तक कभी हुआ नहीं है। और Hard Disk के केस में काफ़ी अच्छे से मेरी जो परचेज एक्सपीरियंस है Amazon से वो रहा है। तो अगर आपको लेना है Hard Disk तो आप ज़रूर Amazon से ले सकते हो, पैकेजिंग आपको अच्छी मिलेगी और अगर कुछ भी इशू होता है आपको रिप्लेसमेंट ईजिली मिल जाएगा, तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है। लेकिन जो Amazon में रिव्यूज़ है जो भी फेक बोलते हैं, बैड सेक्टर्स है, ऐसा कुछ भी नहीं है। हार्ड ड्राइव काफ़ी अच्छी से आई है और मैंने अभी अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर भी रही है और उसको यूज़ कर रहा हूँ, और उस पर जो गेम्स है वो भी मैंने लोड कर रखी है। Unboxing की बात करें तो जो सीगेट की हार्ड ड्राइव है वो आपको अच्छे खासे जो एक प्लास्टिक केस के अंदर देखने को मिल जाती है, और उसके अंदर एक प्लास्टिक की जो नॉर्मल जो पैकेजिंग होती है सभी हार्ड ड्राइव में प्लास्टिक की थैली में आपको मिल जाती है, और उसके अंदर Hard Disk है। तो Amazon की पैकेजिंग काफ़ी अच्छी थी, Hard Disk को यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं हुई, और जैसा कि मैंने बोला काफ़ी लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक प्रो टिप देना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत लोग होते हैं जो Hard Disk ले लेते हैं और उनके Hard Disk में कुछ हफ्तों के बाद प्रॉब्लम आ जाती है, और वो इसलिए आ जाती है क्योंकि या तो आपकी जो पावर सप्लाई है वो बहुत ही लो क्वालिटी की है या वो बर्न आउट हो चुकी रहती है, लेकिन आप फिर भी उसको कंटिन्यू कर रहे हो यूज़ करना। तो अगर आपके पास कोई ऐसी लोकल कंपनी की पावर सप्लाई है, जैसा इंटेक्स हो गया, जेब्रॉनिक्स हो गया, सर्कल हो गया, तो आप, मैं बोलूँगा आप उसको सेल कर दो ओ एल एक्स पे, और एक अच्छी ब्रांडेड 80 प्लस रेटिंग वाली पावर सप्लाई ले लो, जैसे कि कूलर मास्टर का मास्टर वॉट एलीट 450 वॉट. इस पर ये जो पीएसयू मैंने बोला उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ये पीएसयू काफ़ी अच्छे होते हैं और अगर आपको पीएसयू के बारे में डिटेल में जानना है कि क्यों आपको अच्छा पीएसयू लेना चाहिए, मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, आई कार्ड में यहाँ पे दे रहा हूँ, आप उसको चेक कर लो। तो अच्छा पीएसयू से ये होगा कि आपकी जो हार्ड ड्राइव, जो Hard Disk है उसको जो करंट है वो काफ़ी अच्छे और सही रेटिंग का मिलेगा और उससे आपकी Hard Disk को कभी भी डैमेज जल्दी नहीं पहुँचेगा, जो कि जो लोकल पीएसयूज़ में होते हैं कोई गारंटी नहीं है आपकी। जिस दिन आपकी Hard Disk आपने इंस्टॉल की उसी दिन आपकी Hard Disk फेल भी हो सकती है, क्योंकि आप पीएसयू है वो चीप आउट कर चुके थे और पीएसयू बहुत ही चीप क्वालिटी का यूज़ कर रहे थे। सेकंड एक और रीज़न है, अगर आपको हो सकता है अच्छी परफॉर्मेंस ना मिले, और वो उसका ये रीज़न होता है कि आप जो सेटा केबल है वो आप बहुत ही चीप क्वालिटी की यूज़ कर रहे हो, या वो केबल ख़राब हो गई और आपके घर में वही पड़ी थी तो आपने वही यूज़ कर ली। तो हो सके तो सेटा केबल भी कोई न्यू अच्छी क्वालिटी की परचेस करके आप उसको यूज़ करो। और पावर सप्लाई अगर आप लोकल यूज़ कर रहे हो तो सबसे पहले चेंज करके एक अच्छी 80 प्लस रेटिंग वाली पावर सप्लाई लगाओ ताकि आपकी Hard Disk को कभी भी कोई प्रॉब्लम ना हो। अब बात कर लेते हैं इसके रिव्यू की। तो ये जो Hard Disk है सीगेट की है, WD Blue भी देखने को मिल जाती है मार्केट में, तो एक्चुअल में दोनों ही काफ़ी अच्छे, लेकिन सीगेट के साथ मेरा अब तक का एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा रहा है। तो इंस्टॉलिंग का जो प्रोसीजर है उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाने वाला हूँ कि आपको हार्ड ड्राइव पर जो डेटा जो आपको अलोकेशन करनी रहती है वो कैसे करनी रहती है, इनिशियलाइजेशन, ताकि आप Hard Disk को यूज़ कर सको। तो उसके ऊपर भी वीडियो आएगी, तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेना। अब ये जो Hard Disk है इसको मैं सेकेंडरी स्टोरेज की तरह यूज़ कर रहा हूँ, वो इसलिए क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए एस एस डी है टू फोर्टी जी बी की और वो फिलअप हो चुकी थी और मुझे वीडियोस पे काम करना रहता है, तो इसलिए मैंने एक Hard Disk ले ली ताकि गेम्स भी मैं और एक्स्ट्रा डाउनलोड कर सकूँ, क्योंकि बेंचमार्क वीडियो बनानी रहती है और भी जो है वीडियोस रखनी रहती है, गेम्स रखने रहते हैं, ताकि मैं बेंचमार्क्स कभी भी कोई मेरे पास कार्ड आए तो मैं बेंचमार्क वीडियो बना सकूँ। तो जो मैंने स्टीम का इनबिल्ट स्टीम जो मूवर होता है वो मैंने यूज़ किया और सी एस गो को और जो टॉम रेडर गेम है उसको मैंने मूव किया स्टीम में जाके, जो उनका इनबिल्ट टूल है जिससे आप जो गेम को सी ड्राइव से डी या कोई दूसरे ड्राइव में ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो जो जब मैंने ट्रांसफ़र किया तो मैंने इसका स्पीड टेस्ट कर रखा था और स्पीड टेस्ट में देख रहा था जो टास्क मैनेजर में, तो जो स्पीड है इसकी काफ़ी अच्छी थी, 130 मेगाबाइट्स टू 180 मेगाबाइट्स के बीच में स्पीड्स दे रही थी मुझे हमेशा, उससे कभी भी नीचे नहीं गई, 130 मेगाबाइट से नीचे नहीं गई। और जो जो अपना सी एस गो है उसका जो साइज़ है वो 14 गीगाबाइट्स का रहता है, तो जो ट्रांसफ़र रेट है वो मुझे 130 टू 180 एम बी पी एस की मिली और मोस्टली जो था वो 150 टू 170 एम बी पी एस के बीच में चल रही थी मेरी जो Hard Disk की डेटा ट्रांसफ़र स्पीड है जब मैं गेम ट्रांसफ़र कर रहा था। तो काफ़ी अच्छी स्पीड्स मिली है हमें, जो सीक्वेंशियल स्पीड्स रहती है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग है इसकी। और जो सी एस गो के लोडिंग टाइम्स है उस पर भी मैंने कोई मेजर ऐसा इंक्रीज़ नहीं देखा, क्योंकि मैंने Hard Disk में डाला एस एस डी से सी एस गो को और बाकी गेम्स को, तो जो लोडिंग टाइम है वो भी उतना ज़्यादा नहीं था। मतलब ऐसा मुझे लगा ही नहीं कि मैं एक Hard Disk से गेम लोड कर रहा हूँ। तो ये काफ़ी अच्छा था। कुछ गेम्स होंगे जिसमें आपको बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा, लेकिन सभी गेम्स में अलग रिजल्ट्स आते हैं। लेकिन सी एस गो और वैलोरेंट और बाकी जो गेम्स है उसमें मैंने यहाँ पे कोई भी ऐसा इशू नहीं किया कि आपको बहुत ही ड्रास्टिक इंक्रीज चेंज देखने को मिला जब आप Hard Disk से लोड करते हो। तो इसकी जो स्पीड है वो भी काफ़ी अच्छी है। और इस ड्राइव की हेल्थ की बात करें तो इसकी हेल्थ भी 100% फुल है और ड्राइव एकदम क्लीन है और एकदम सही है, कोई यूज नहीं है, कोई बैड सेक्टर्स नहीं है और काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रही है। हेल्थ इसकी 100% है। अब बात आती है हमारे मेन जो इस वीडियो का टॉपिक है कि आपको Hard Disk लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए या इसको एलिमिनेट करके एस एस डी ही लेना चाहिए। तो अगर आपका जो प्राइमरी ऑपरेटिंग सिस्टम है उसके लिए आपको एनी डे एस एस डी ही लेना चाहिए। आप एन वी एम ई लो या साटा लो, वो आपके ऊपर है। टू फोर्टी जी बी की इनफ है ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए, सी ड्राइव के लिए। लेकिन अगर आपको स्टोरेज अपग्रेड करना है, जैसे आपको थोड़ा एक्सटेंड करना है, जैसे मुझे चाहिए था वन टी बी का मैंने इसलिए परचेज़ किया, तो अगर आपको थोड़ा सेकेंडरी डेटा या गेम्स रखने के लिए आपको एक ऐसा चाहिए जो कि वैल्यू फॉर मनी हो और आपको बहुत सारी स्टोरेज मिल जाए सही प्राइस में और आपको ज़्यादा स्पीड रिलेटेड इश्यूज भी ना हो, तो अभी भी 2021 में भी जो हार्ड ड्राइव्स है वो काफ़ी बेस्ट ऑप्शन है। और मेरे ख्याल से एस एस डी को कभी भी बीट नहीं कर सकते इन टर्म्स ऑफ जो आपको स्टोरेज मिलती है, जो आपको वैल्यू फॉर मनी स्टोरेज मिलती है हार्ड ड्राइव्स में। और काफ़ी अब तो इम्प्रूव्ड भी हो चुकी है पहले से, स्पीड्स आपको अच्छी सस्टेन्ड मिल जाती है और 150 170 एम बी पी एस मिल रही है, जो कि मेरे ख्याल से काफ़ी अच्छी है। और आपको जब भी, भी कोई बिग जो लार्ज फाइल साइज है उस पर काम करना हो तो आपको काफ़ी अच्छी स्पीड्स भी ऑफर कर देगा। और आपको गेम्स के लिए काफ़ी अच्छा स्टोरेज ऑप्शन है। अभी भी वन टी बी की आपको Hard Disk मिल जाएगी तीन हज़ार रुपये की, और वन टी बी के अगर आप एन वी एम ई या साटा एस एस डी लोगे तो वो आपको कॉस्ट कर सकती है आठ से नौ हज़ार रुपये, जो कि काफ़ी ज़्यादा होता है। तो इसलिए अभी भी 2021 में और मेरे ख्याल से आगे भी जो Hard Disk है वो सेकेंडरी स्टोरेज के लिए काफ़ी बेस्ट ऑप्शन रहने वाला है, कभी एलिमिनेट हो नहीं सकती, क्योंकि आपको best value for money storage मिल जाता है और स्पीड्स भी आपको आगे जाके फ्यूचर में और इम्प्रूव्ड होगी। जो Hard Disk है, जो इम्प्रूवमेंट्स है वो आते रहेंगे और आपको मच बेटर स्पीड्स भी देखने को मिलेगी। तो अगर आपको एक्स्ट्रा स्टोरेज चाहिए जिसमें आप आपके मूवीज़ हो गया या गेम्स हो गए आप रख सको, या कोई वीडियोस हो गई आपकी वो रख सको, या आपको कुछ कुछ भी बैकअप के लिए चाहिए तो जो Hard Disk है वो काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। तो अभी भी हार्ड ड्राइव अच्छी है और मेरे ख्याल से Seagate barracuda ने मुझे सच में सरप्राइज़ किया है। इसकी जो परफॉर्मेंस है, जो स्पीड है वो काफ़ी अच्छी है और थ्री थाउजेंड रुपीज़ में पूरा वर्थ इट है लेना। आप बिल्कुल इस ड्राइव के साथ में जा सकते हो। तो 2021 में Hard Disk लेना और Seagate barracuda की Hard Disk लेना 7200 आरपीएम वाली लेना बिल्कुल वर्थ इट है। अगर आपको लेना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने इसका जो Best Buy लिंक दे रखा है। टू टी बी भी आता है इसका 7200 आरपीएम और 5400 RPM में। तो अगर आपको टू टी बी वाला चाहिए तो उसका भी लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसको ज़रूर चेक करो और हो सके तो उसी लिंक से लेना, उससे चैनल को सपोर्ट मिलेगा। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो अच्छी लगी तो उसको अभी के अभी लाइक कर देना, शेयर भी कर देना और कोई डाउट रह गया तो कमेंट करके या सजेशन देना है तो दे सकते हो। और अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग टेक वीडियोस देखनी है तो चैनल TechnicalGuideKV को कर लेना सब्सक्राइब। आज की इस वीडियो में इतना ही और ये वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत थैंक यू।